Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, जो CTET में भर भर के यहाँ से क्वेश्चन क्या करें, अभी अभी कम इससे क्वेश्चन एक दो क्वेश्चन पूछा गया है, लेकिन जो हमारे जो मुख्य जो संस्थान है जो इन्वायरमेंट से रिलेटेड है उनसे क्वेश्चन अभी नहीं पूछे गए हैं, जिनका एग्जाम जो है आगे है, जैसे हो गया बीस को हो गया, इक्कीस, बाईस, तेईस या फिर सात फरवरी तक एग्जाम चलेगा, उसमें हंड्रेड परसेंट जो है क्वेश्चन पूछने की प्रबल संभावना है। तो आप लोग इस वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि मैंने उस उस चीज़ को ढूंढा है जो चीज़ें नहीं पूछी जा रही हैं, जो इन्वायरमेंट से हमारे पर्यावरण से रिलेटेड है, उससे क्वेश्चन बनने के हंड्रेड परसेंट चांस हैं। तो आपको ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। इसमें हम जो प्रमुख संस्थान उनके बारे में देखेंगे, प्लस जो आंदोलन है उनके बारे में देखेंगे, जो हमारे प्रमुख घास के मैदान है उनके बारे में थोड़ा सा देख लेंगे, ठीक है। तो दस दस मिनट की वीडियो होगी और आप पूरा ए टू जेड जो है आराम से याद कर लीजिएगा। दो बार वीडियो देखिएगा, देख के चले जाइएगा एग्जाम में, हंड्रेड परसेंट एक से दो क्वेश्चन यहाँ से आपके फंस जाएंगे। चलिए, चिपको आंदोलन सिर्फ क्वेश्चन पूछ चुका है, ठीक है, कि चिपको आंदोलन किससे जुड़ा हुआ, ठीक है, तो सुंदरलाल बहुगुणा से, लेकिन सन अभी नहीं पूछा है, ठीक है, तो इसको भी याद, चिपको आंदोलन याद रखिए जो है, ठीक है। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, चिपको आंदोलन, ठीक है, थियोरेटिकल है, फटाफट देख लेते हैं, ठीक है। चिपको आंदोलन के बारे में आइए देखते हैं, ठीक। चिपको आंदोलन, चिपको आंदोलन चमोली के कहाँ से, उत्तराखंड में। चिपको आंदोलन हुआ कहाँ था, चमोली के उत्तराखंड में। इससे रिलेटेड कौन कौन से संबंध इसका किसका किसका है, तो कौन है, सुंदरलाल बहुगुणा। इनका भी हाल ही में क्या हो गया, निधन भी हो गया, ठीक है। कब यह हुआ था चिपको आंदोलन, तो कब बताएंगे आप, जो उन्नीस सौ तिहत्तर में। कब हुआ था, उन्नीस सौ तिहत्तर में। आप सीधे बता देंगे कब, उन्नीस सौ तिहत्तर में यह आंदोलन हुआ था। संबंध इसका गौरा गौरी देवी का भी संबंध किससे है, चिपको आंदोलन से, याद हो गया। चिपको आंदोलन कहाँ पे हुआ था, उत्तराखंड में, ठीक। मैं यहाँ आपको याद करवा के जाऊँगा, ठीक है। किस किस जिले में पूछ देगा तो ये थोड़ा सा टफ हो जाएगा, ठीक है। आगामी अदर एग्जाम में भी पूछ सकता है। चमोली जिला था और उत्तराखंड था, ठीक है। कौन इसे, चंडी प्रसाद प्लस सुंदरलाल बहुगुणा। किससे रिलेटेड है, तो यह पर्यावरण से रिलेटेड है, ये भी याद रखिएगा। इसमें क्या होती थी, जो औरतें, जो लोग होते थे वो पौधों से क्या करते थे, चिपक जाते थे, इसलिए इसका नाम क्या हो गया, चिपको आंदोलन हो गया, ठीक है। और कब हुआ था, उन्नीस सौ तिहत्तर में, ये चीज़ याद रखिएगा, ठीक है। इसी की तज त पर जो है क्या एक कौन सा हुआ था, एपिको आंदोलन, ठीक है। एपिको आंदोलन ये कहाँ पे हुआ था, आगे हम लोग देखते हैं, ठीक है। आइए देखते हैं, एक कर्नाटक में हुआ था एपिको आंदोलन, ठीक। कहाँ पे हुआ था, कर्नाटक में, ठीक है, याद रहेगा ना कहाँ पे हुआ था, कर्नाटक में, ठीक। चलिए आइए देखते हैं कर्नाटक में कहाँ हुआ था, कर्नाटक में, ठीक। कहाँ हुआ था, कर्नाटक में, आपको याद रहेगा ना कहाँ पे, कर्नाटक में, ठीक। कौन इससे रिलेटेड है, तो दक्षिण भारत का, या एक तरह से देखा जाए दक्षिण भारत का यह क्या है, चिपको आंदोलन था। क्या था, दक्षिण भारत का क्या था, चिपको आंदोलन था, ठीक है। दक्षिण भारत का यह क्या था, चिपको। इससे जुड़े कौन थे, बस इतना ही आपको याद करना, कौन जुड़े थे, तो डॉक्टर पांडुरंग हेगड़े जी। कौन जुड़े थे, डॉक्टर पांडुरंग हेगड़े, याद रहेगा ना, डॉक्टर पांडुरंग हेगड़े इससे क्या थे, जुड़े हुए थे, ठीक है। एपिको आंदोलन कहाँ हुआ था, कर्नाटक में। दक्षिण भारत का इसे चिपको आंदोलन कहा जाता है। इसका संबंध किससे था, तो डॉक्टर पांडुरंग हेगड़े। बस इतना याद करना, ठीक है। आइए चलते हैं आगे देख लेते हैं नर्मदा बचाओ आंदोलन।
नर्मदा बचाओ आंदोलन से कौन कौन संबंध रखता है बताइए? नर्मदा बचाओ आंदोलन से किसका संबंध है बताइए? नर्मदा बचाओ से, तो ये नर्मदा बचाओ जो हमारा नर्मदा नदी पर एक बांध बन रहा था उससे रिलेटेड है, ठीक है। तो इससे कौन है बताइए, इससे रिलेटेड कौन है बताइए जल्दी। नर्मदा में बांध का विरोध करने के लिए हुआ था, इससे इसका संबंध जो मेघा पाटेकर जी, मेघा पाटेकर जी, बस इतना याद रखना है। किसके विरोध में एक बांध बन रहा था जहां से पूरा वहां की जो जनता थी वहां का पर्यावरण क्या हो रहा था, प्रभावित हो रहा था। इसकी के बांध के विरोध में जो है नर्मदा नदी पे बांध किस पे बन रहा था, नर्मदा नदी पे बन रहा था। ये भी याद रख लीजिए किस नदी पे, नर्मदा, मध्य प्रदेश, नर्मदा बचाओ आंदोलन, ठीक। चलिए आगे चलते हैं, शांत घाटी आंदोलन। शांत घाटी आंदोलन कहाँ हुआ था, बस इतना याद रखना है, कहाँ हुआ था, केरल में। शांति घाटी आंदोलन कहाँ हुआ था, केरल में, बस याद रहेगा ना, कहाँ हुआ था, केरल में। शांति घाटी आंदोलन केरल में, ठीक। चलिए आगे आते हैं, अब आगे हमारा चिपको आंदोलन, जो हमारा एक चिपको आंदोलन और हुआ था वो कहाँ पे, खेजड़ी, उसको भी हम चिपको आंदोलन, खेजड़ी से आप खेजड़ी का वृक्ष कहाँ है, वो जोधपुर में। आप पर्यावरण में बहुत पढ़ते होंगे खेजड़ी के वृक्ष के बारे में, ठीक है, लंबे होते हैं। अब बिश्नोई समाज इसका क्या बहुत ही क्या करता है, सुरक्षा करता है जो खेजड़ी का, ठीक है। यह कब हुआ था, तो 1930 में। यह आंदोलन कब हुआ था, 1930 में हुआ था। किससे पहले, यह जो चिपको आंदोलन जो है, जो हमारा उत्तराखंड वाला चिपको आंदोलन 1973 में हुआ था, उससे पहले यह आंदोलन हुआ था, ठीक है। ये भी चीज़ आपको याद होनी चाहिए, ठीक है। खेजड़ी वृक्ष के संरक्षण के लिए जो है संबंध है अमृता बिश्नोई जी, कौन, इसका इसका जो संबंध है किससे है, जो खेजड़ी वाला है यह अमृता बिश्नोई से। सम्मान क्या था, पर्यावरण संरक्षण था। इसमें क्या था, पर्यावरण संरक्षण था, ठीक है। सम्मान क्या था, पर्यावरण संरक्षण था, ठीक है। खेजड़ी वृक्ष के संरक्षण के लिए एक चिपको आंदोलन जो हमारा खेजड़ी जोधपुर में हुआ था, कब हुआ था, 1930 में हुआ था। खेजड़ी वृक्षों के संरक्षण के लिए हुआ था। इसका संबंध किससे था, अमृता देवी बिश्नोई से था, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप लोग याद रखेंगे, ठीक। चलिए आगे आते हैं, अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, आइए देखते हैं। अब कुछ घास के मैदान है, ठीक है, इससे भी क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक। ये सब हमारे पर्यावरण से रिलेटेड जो नहीं पूछे गए हैं वहाँ से मैं क्वेश्चन लाया हूँ, ठीक है। तो आप लोग वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, सपोर्ट भी करिएगा, ठीक। डाउन्स घास का मैदान कहाँ पे है, तो डाउन्स घास के मैदान हमारे कहाँ पे है, ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। डाउन्स घास का मैदान कहाँ पे है, ऑस्ट्रेलिया में, याद रहेगा, डाउन्स ऑस्ट्रेलिया, डाउन्स ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। प्रेयरीज घास के मैदान का उत्तरी अमेरिका में, कहाँ पे है, नॉर्थ अमेरिका में, ठीक है। अब पंपास घास के मैदान अर्जेंटीना, जिसे बोलते हैं दक्षिण अमेरिका में, ये दक्षिण अमेरिका में पड़ता है पंपास घास के, ठीक है। कहाँ पे, दक्षिण अमेरिका में। बेल्ट्स कहाँ पे, दक्षिण अफ्रीका के हैं, ठीक है, दक्षिण अफ्रीका के। पंपास कहाँ का, अर्जेंटीना का। प्रेयरी कहाँ, उत्तरी अमेरिका का। डाउन्स कहाँ के, ऑस्ट्रेलिया के। वेल्स कहाँ का, दक्षिण अफ्रीका का। लानोज कहाँ के, वेनेजुएला का, ठीक है। लानोज कहाँ के, वेनेजुएला का। लानोज घास के मैदान कहाँ पे है, तो वेनेजुएला में, ठीक है। लानोज घास के मैदान कहाँ पे है, वेनेजुएला में, ठीक है। पुष्टाज घास के मैदान हंगरी में, पुष्टाज घास के मैदान कहाँ पे, हंगरी में, ठीक है।
सवाना घास के मैदान, जो सवाना घास का मैदान वो कहाँ पे है? अफ्रीका में, दक्षिण अफ्रीका में है। स्टेपीज कहाँ पे? यूरोप में, ठीक है। स्टेपीज कहाँ पे है? यूरोप में, ये स्टेपीज यूरोप में, ठीक। स्टेपीज घास का मैदान कहाँ है? यूरोप में। सवाना दक्षिण अफ्रीका में, ठीक है। अब पुस्टाज घास के मैदान हंगरी में। लानोज, लानोज ला से लानोज और ला से इसकी लास्ट में, स्टार्ट में ला आ रहा है, इसके लास्ट में वेनेजुएला, वेनेजुएला वो भी हमारा कहाँ पड़ा? दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका में। बेल्स घास के मैदान दक्षिण अफ्रीका में, याद हो गया। I hope, मैं आशा करता हूँ ये सारी चीज़ें आपको समझ में आ रही हैं और वीडियो भी आप लोगों को अच्छा लगेगा, क्योंकि ये आपके पर्पज़ से बनाया गया है। जो क्वेश्चन नहीं पूछे गए हैं उनके आधार पर मैंने बनाया है, सोचा कि यहाँ से भी क्वेश्चन पूछने की प्रबल संभावना है, ठीक है। चलिए अब हम यहाँ से संस्थाएं देख रहे हैं जो हमारी प्रमुख संस्थान है जिनसे क्वेश्चन बनने के लिए पर्यावरण संरक्षण हेतु अंतर्राष्ट्रीय जो प्रयास किए गए थे उसके बारे में आइए देख लेते हैं, ठीक है। पहला हमारा था स्टॉकहोम सम्मेलन, ठीक है। स्टॉकहोम सम्मेलन 1972 में स्वीडन में, कहाँ पे हुआ था? स्टॉकहोम सम्मेलन जो हमारा हुआ था वो 1972 में, सन कब कब का था? 1972 का था। हुआ कहाँ पे था? स्वीडन, याद रहेगा ना। यह किसके लिए था? तो सतत विकास पर पहला वैश्विक सम्मेलन था। क्या सतत विकास पर क्या था? पहला वैश्विक सम्मेलन था, ठीक है। सतत विकास पर क्या था? पहला वैश्विक सम्मेलन था, ठीक। नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट हमारा है भारत की तरफ से इंदिरा गांधी गई थी, मतलब इस सम्मेलन में भाग लेने के लिए भारत की तरफ से कौन? इंदिरा गांधी, जो हमारी क्या थी? प्रधानमंत्री थी उस समय, ठीक है। और एक कब हुआ था? तो 5 जून 1972 को संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण का, जिसको हमें UNEP जब स्थापना हुई थी, UNEP, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ UNEP, जिसको बोलते हैं यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, ठीक है। इस 5 जून को हम पर्यावरण दिवस के रूप में एक क्वेश्चन पूछा है इसमें, जो पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? 5 जून को, ठीक है। 5 जून को हम पर्यावरण दिवस के रूप में मनाते हैं। ये भी याद हो गया आप लोगों को, ये सारी चीज़ें मेरे ख्याल से समझ में आ गई होगी। तो भारत की तरफ से कौन कौन गया था? इंदिरा गांधी गई थी। सतत विकास पर पहला वैश्विक सम्मेलन था, कब हुआ था? 1972 में हुआ था। कहाँ पे, इसे क्या कहा जाता है? स्टॉकहोम सम्मेलन। कहाँ पे हुआ था? स्वीडन में, ठीक। सारी चीज़ें याद रखें। चलिए आगे चलते हैं। पहला पर्यावरण दिवस कब मनाया गया था? बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पहला पर्यावरण दिवस जो हम मनाए थे जो कब? तो 1974 में। पहला पर्यावरण दिवस 5 जून 1974। होस्ट कौन किया था? तो यूएसए द्वारा, यूएसए द्वारा, ठीक है। और 2021 में मेजबानी, मेजबान कौन था 2021 का? तो पाकिस्तान था, ठीक है। ये तो छोड़ दीजिए आप लोगों के लिए। UNEP जो United Nation, United Nation Environment Programme का जो मुख्यालय है वो कहाँ पे? नैरोबी में, ये भी याद रखिएगा, ठीक है। जिसको क्या बोलते हैं? UNEP, UNEP, United Nation Environment Programme, इसका फुल फॉर्म होता है, ठीक है। चलिए आइए चलते हैं मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल क्या होता है? ये हमारा ओजोन परत के संरक्षण से, ये भी क्वेश्चन पूछा है। ओजोन परत किस लेयर में पाई जाती है? तो समताप मंडल में पाई जाती है, ठीक है, ओजोन परत, ठीक। ओजोन मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कब हुआ था? तो 16 सितंबर 1987 को, ठीक है। बस इतना याद रखना है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कहाँ पे, एक कहाँ पे? कनाडा में, सोलह सौ सोलह सितंबर उन्नीस सौ सत्तासी में। संबंध किससे? ओजोन परत के संरक्षण से है, ठीक है। ये भी बात याद रखिएगा आप लोग। ओजोन संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो ये सोलह, सोलह तारीख को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तो ओजोन संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? 16 सितंबर को मनाया जाता है, ठीक है।
प्रतिबंध लगाया था सी एफ सी सी, जिसको बोलते हैं क्लोरोफ्लोरो कार्बन जो होती है, जो उत्सर्जन होता है, इस पर जो है क्या रोक लगाई गई थी। प्रयोग ये किसमें किया जाता था? फ्रिज में, एसी में इसका प्रयोग किया। सी एफ सी का प्रयोग कहाँ किया जाता है? एसी और फ्रिज में। किसको सबसे ज़्यादा प्रभावित करती है सी एफ सी? क्लोरोफ्लोरो जो कार्बन होती है वो हमारी ओजोन परत में क्या होल कर रही थी, इसलिए इसको जो प्रभावित कर रही थी, इसलिए इस पर रोक लगा दी गई। ठीक है, मेरे ख्याल से ये भी चीज़ें, ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप शॉर्ट स्क्रीन लेना चाहते हैं, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हो गया, या फिर जो है ये हमारा इन्वायरमेंट, इसका भी लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। ठीक है, फटाफट आप लोग शॉर्ट स्क्रीन लीजिए। चलिए चलते हैं आगे। आगे अगर जो चीज़ें नहीं समझ में आए तो आप लोग जो है ऑफलाइन जब हो जाए कमेंट तब आप लोग कमेंट किया करिए, ऑनलाइन कमेंट करेंगे तो मैं नहीं देख पाता हूँ। ठीक है, तो चलिए आगे चलते हैं। पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था? ठीक, पहला सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे में, क्योंकि मेरे पास इतने संसाधन नहीं मैं सारी चीज़ें देख पाऊँ जो, ठीक है, तो आप लोग प्लीज़ ऑफलाइन कमेंट किया करिए। ठीक है, जिसको कुछ लोग बीएड के लिए बोल रहे हैं तो बीएड के लिए भी इंपॉर्टेंट है भाई, ऐसा नहीं कि बीएड में ये चीज़ें नहीं पूछे, बीएड एंट्रेंस के लिए, ठीक है, बीएड एंट्रेंस के लिए प्रॉपरली क्लास चलेगी प्रैक्टिस सेट की, आप लोग परेशान ना होइए। अभी जो चल रही है ये भी इंपॉर्टेंट, Hindi क्या Hindi दूसरी अलग आएगी, Hindi की जो क्लास चली है अभी जो आप वर्णमाला की, क्या उसमें अलग आएगा, जो यूपी टेट में Hindi आएगी उसमें अलग आएगी, तो आप क्यों परेशान होते हैं, क्यों पूछते हैं? Hindi जरूर आएगी उसमें, जो पचास नंबर की वो भी Hindi आएगी, ठीक है, तो Hindi आप वहाँ से करिए, और उसमें टॉपिक वाइज Hindi की क्लास चल रही है, ठीक है, आज फिर चलेगी Hindi की क्लास, जो बचा हुआ पार्ट है पार्ट थ्री उसकी भी क्लास चलेगी, ठीक है। तो आप ऐसे ना पूछा करिए कि Hindi, Hindi तो पढ़ना, Hindi तो हर जगह आएगी ना, तो पढ़िए, Gs भी आएगा तो Gs की भी प्रैक्टिस कराई जाएगी। अभी ये भी पर्यावरण से भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछे थे, सारे क्वेश्चन पूछे थे, हर एक एग्जाम में वाला जो टॉपिक इस आज चल रहा है इसमें जो हर एक एग्जाम, चाहे वन डे एग्जाम हो गया, चाहे पीसीएस का एग्जाम हो गया, किसी भी एग्जाम में इससे क्वेश्चन बनता ही बनता है, ठीक है, पर्यावरण से, ठीक। चलिए, तो उस चीज़ को मैंने आज कवर करने की कोशिश किया है, ठीक है। भी यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। चलिए पृथ्वी सम्मेलन बताइए, तो ये कब हुआ था? पहला सम्मेलन उन्नीस सौ कब हुआ था? उन्नीस सौ बानवे में। कहाँ पे हुआ था? रियो, रियो डी जेनेरियो, जिसको बोलते हैं एक ब्राजील का सबसे बड़ा शहर है एक तरह से कहा जाए तो, ठीक है। और आगे बताइए, ये कब हुआ था? पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता? तो ये भी हाँ, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता? तो बाईस अप्रैल को क्या मनाया जाता? बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस के रूप में मनाया जाता। इस सम्मेलन में यू एन ट्रिपल सी की स्थापना की गई थी। जब ये सम्मेलन हुआ था तो U N F triple C की स्थापना, इसका फुल फॉर्म पूछ लेता है यू एन ट्रिपल, हाँ भाई यूपी टेट वाले विशेषकर याद रखिएगा, इसका फुल फॉर्म बहुत पूछता है यूपी टेट और CTET वाले, याद रखिएगा, इसका फुल फॉर्म पूछता है UP TET plus C TET, U N triple U N F triple C. U N तो सबको पता है यूनाइटेड नेशन हो जाएगा, ठीक, इतना तो याद ही नहीं करना। एफ ट्रिपल सी आप लोग याद करना। एफ का होता है फ्रेमवर्क, एफ का मतलब क्या होता है? फ्रेमवर्क, ठीक है। और एक सी का होता है कन्वेंशन टू क्लाइमेट, दूसरे का होता है क्लाइमेट, तीसरे का होता है चेंज। तो दूसरा तीसरा तो याद ही हो जाए क्लाइमेट चेंज, ठीक है। पहला याद कर लीजिए convention, convention to climate change, ठीक है। क्या हो जाएगा? United Nation framework convention to climate change, ठीक है। स्थापना इसकी कब हुई थी? तो उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी स्थापना हो गई थी, ठीक है।
और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो वान जर्मनी में है, वान जर्मनी में इसका क्या है? हेडक्वार्टर है, ठीक, वान जर्मनी में है। और इसकी बैठक को क्या कहा जाता है? सीओपी कहा जाता है। सीओपी का भी फुल फॉर्म पूछता है, इसको कहते हैं कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज। सीओपी का फुल फॉर्म क्या है? कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, ठीक है, याद रहेगा। चलें आगे देख लीजिए, इसको शॉर्ट स्क्रीन लेना है। इसकी U N F triple C G दो जो दो हज़ार तेईस वाला जो टेट का है उसमें हंड्रेड परसेंट यहाँ से क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। पहला सी ओ पी कहाँ हुआ था? कहाँ पे? बर्लिन में हुआ था, ठीक है। पहला सी ओ पी बर्लिन में। छब्बीसवां कहाँ हुआ था? ग्लास ग्लासगो स्कॉटलैंड में, और सत्ताईसवां मिस्र में, ठीक है, सत्ताईसवां मिस्र में, ठीक है। चलिए आगे आते हैं। क्योटो प्रोटोकॉल, जो हमारा क्योटो प्रोटोकॉल, इससे भी क्वेश्चन भर भर के पूछता है, ठीक है। विजिबल है, पूर्ण रूप से विजिबल है, ठीक है। एक कब हुआ था? तो क्योटो प्रोटोकॉल हमारा उन्नीस सौ संतानवे में हुआ था, ठीक है। कहाँ पे? जापान में, ठीक, कहाँ पे? जापान में। या किस इस, या इसका संबंध किससे? तो ग्रीन हाउस गैस के उत्सर्जन में कमी लाने से, ग्रीन हाउस गैस जो होती है उत्सर्जन में कमी लाने के लिए, ये भी हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगला कहते हैं जोहान्सबर्ग सम्मेलन, ठीक है, ये भी बहुत महत्वपूर्ण है। जोहान्सबर्ग सम्मेलन 2002 में हुआ था, ठीक है, दक्षिण अफ्रीका में। जोहान्सबर्ग सम्मेलन कब हुआ था? 2002 में, कहाँ पे? दक्षिण अफ्रीका में, याद रहेगा ना, कहाँ पे? दक्षिण अफ्रीका में। चलिए आगे चलते हैं, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं करेंगे, ठीक है, फटाफट कर लेते हैं हम लोग, ठीक। आप लोग एक बार वीडियो को पुनः देख लीजिएगा, दो बार देखेंगे वीडियो तैयार हो जाएगा, ठीक है। रियो डी जेनेरियो दो हज़ार बारह, सॉरी रियो प्लस ट्वेंटी एक सम्मेलन होता है जो 2012 में, यह जो हमारा सतत, जो हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट होता है उसके लिए 2015 से 2030 तक के जो लक्ष्य रखा गया, कितने लक्ष्य रखे गए? 17, ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। गोल कितने रखे गए? 17 लक्ष्य रखे हैं, एस डी जी जिसको बोलते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या गोल, ठीक है, याद रखिएगा, ठीक। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है यूपी टेट, सी टेट सबके लिए जो है, ठीक, सभी एग्जाम के लिए। ICUN, ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ अड़तालीस में ICUN की। इंटरनेशनल कंजर्वेशन क्या होता है बताइए, इसका फुल फॉर्म आप लोग बताएंगे जरूर, आई सी आई आई सी यू एन, ठीक है, इसका फुल फॉर्म आप लोग, इसका मुख्यालय कहाँ? स्विट्जरलैंड ग्लैंड में है, ठीक है। यह क्या जारी करता है? रेड डाटा बुक जारी करता है, जिसे जो संकटग्रस्त पशु पक्षी हैं इनके बारे में क्या करता है, एक रेड डाटा बुक क्या करता है, जारी करता है। इस चीज़ को आप लोग याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट अगला क्वेश्चन डब्ल्यू डब्ल्यू एफ, एक क्वेश्चन अभी जो दो हज़ार, कौन सा हुआ था, दो हज़ार बाईस, दो हज़ार, दो हज़ार बाईस में हुआ था ना CTET, उसमें टेट, यूपी टेट, उसमें क्वेश्चन डब्ल्यू डब्ल्यू एफ पूछा था, प्राकृतिक, इसका फुल फॉर्म पूछ लिया था, प्राकृतिक के लिए वर्ल्ड वाइड फंड, एक क्वेश्चन पूछा था। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ में हुई थी, उनतीस अप्रैल उन्नीस सौ इकसठ में। इसका मुख्यालय ग्लैंड स्विट्जरलैंड में, ग्लैंड स्विट्जरलैंड में, ठीक है, याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछा यूपी टेट में, ठीक है। आगे बताइए अगला क्वेश्चन, संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम जिसको बोलते हैं UNEP, UNEP, इसका, इसकी स्थापना पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर को हुई थी, उन्नीस सौ बहत्तर को, इसको मैंने अभी पहले भी बताया, ठीक है। हेडक्वार्टर नैरोबी केन्या में हुआ था, ठीक है। कांग्रेस की स्थापना, इस तो बात कहें कांग्रेस की स्थापना वाले जो, <clears throat> ठीक है, ये भी कांग्रेस की स्थापना से भी यूपी टेट में है क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, इसको भी कराऊंगा, लेकिन फिलहाल आज के लिए इतना ही। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा है तो वीडियो को शेयर करिएगा, बहुत ही संघर्ष के साथ विद मेरी हैंड रिटन नोट्स है, तो आप लोग इसको जो है शेयर जरूर करिएगा, सब्सक्राइब भी करिएगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, जय हिंद, जय भारत।